One word substitution. Set one. Insolvent का अर्थ है दिवालिया, अर्थात being unable to pay one's debt, अर्थात ऋण चुकाने में असमर्थ। डिलिटेंट का अर्थ है कला प्रेमी, यानी the person who admires art, अर्थात वो व्यक्ति जो कला प्रेमी हो। एंटोमोलॉजी का अर्थ है कीट शास्त्र या कीट विज्ञान, यानी द स्टडी ऑफ इंसेक्ट्स, अर्थात कीटों का अध्ययन। फिजियोलॉजी का अर्थ है शरीर विज्ञान, यानी the study of the functions of the body, अर्थात शरीर के कार्यों का अध्ययन। इमोबाइल का अर्थ है अचल, यानी that which can not be moved, अर्थात जो वस्तु चलने वाली ना हो। इफेमिनेट का अर्थ है स्त्री जैसे स्वभाव वाला, यानी a man who has the qualities of a woman, अर्थात एक ऐसा आदमी जिसमें स्त्री जैसे गुण हो। एंटीडोट का अर्थ है विषहर, यानी a kind of medicine that counteract the effect of a poison, अर्थात एक ऐसी दवा जो जहर या विष के प्रभाव को नष्ट कर दे। अब्स्ट्रूज का अर्थ है दुर्बोध या जटिल, यानी whose meaning is difficult to understand, अर्थात जिसका अर्थ समझाना कठिन हो। आउटलेट अर्थात निर्गम द्वार, यानी way out for water and stream, अर्थात भाप और पानी के बाहर निकलने का रास्ता। ब्यूरोक्रेसी अर्थात नौकरशाही, यानी a government by officials in a state, अर्थात किसी राज्य में अधिकारियों द्वारा किया गया शासन। मिथ का अर्थ है पौराणिक कथा, यानी a traditional story related to deities, अर्थात देवी या देवता से जुड़ी परंपरागत कहानी।
पोर्सीन का अर्थ है सुअर के जैसा, यानी that which is like a pig, अर्थात वो जो सुअर की तरह का हो। बूटी का अर्थ है लूटपाट का सामान, यानी the things robbed by the robbers, अर्थात डाकुओं द्वारा लूटा गया सामान। लियोनाइन अर्थात शेर की तरह, यानी that which is like a lion, अर्थात जो शेर की तरह का हो। इनकैल्कुलेबल अर्थात अगणनीय, यानी that which can not be calculated, अर्थात जिसको गिना ना जा सके। थीस्ट का अर्थ है आस्तिक, यानी a person who believes in the existence of God, अर्थात वो व्यक्ति जो ईश्वर के अस्तित्व में विश्वास करता हो। बायगॉट का अर्थ है कट्टर या धर्मांध, यानी a person who has narrow religious view, अर्थात वो व्यक्ति जो धार्मिक मामलों में संकीर्ण विचार रखता हो। ग्लटन का अर्थ है पेटू या बहुत अधिक खाने वाला व्यक्ति, यानी a person who eats too much, अर्थात वो व्यक्ति जो बहुत अधिक खाता हो। फैटलिस्ट का अर्थ है भाग्यवादी, यानी a person who believes in fate, अर्थात वो व्यक्ति जो भाग्य में विश्वास करता हो। कैनिबल का अर्थ है नरभक्षी, यानी a person who eats human flesh, अर्थात वो व्यक्ति जो मनुष्य का मांस खाता हो। सिमेट्री का अर्थ है कब्रिस्तान, यानी a place where dead bodies are buried, अर्थात वो स्थान जहां शवों को दफनाया जाता है। सेट टू क्रिमेटोरियम का अर्थ है शमशान घाट, यानी a place where dead bodies are cremated, अर्थात वो स्थान जहां शवों को जलाया जाता है।
कॉस्मोपॉलिटन का अर्थ है विश्व नागरिक, यानी a person who is free from national prejudices, अर्थात वो व्यक्ति जो राष्ट्रीय पूर्वाग्रह से मुक्त हो। जर्मिसाइड का अर्थ है कीटनाशक, यानी a medicine that kills germs, अर्थात एक ऐसी दवा जो कीड़ों मकोड़ों को नष्ट कर देती है। फेटल का अर्थ है घातक, यानी that which may cause dead, अर्थात वो जो प्राण घातक हो। एपिडेमिक का अर्थ है महामारी, यानी a disease that spread over a large area, अर्थात विस्तृत क्षेत्र में फैला रोग। एंडेमिक का अर्थ है स्थानीय या जातीय, सामान्यतः रोग या समस्या के लिए प्रयुक्त, यानी a disease that spread over in a particular area, अर्थात किसी विशेष क्षेत्र में फैलने वाला रोग, जैसे मलेरिया। डेमोक्रेसी का अर्थ है प्रजातंत्र, यानी a government of the people, by the people and for the people, अर्थात जनता की सरकार, जनता के द्वारा और जनता के लिए। एडिबल का अर्थ है खाने योग्य, यानी that is suitable for eating, अर्थात जो खाने के योग्य हो। एमिग्रेंट का अर्थ है प्रवासी, यानी a person who leaves his own country to live in another country, अर्थात वो व्यक्ति जो अपना देश छोड़कर दूसरे देश में रहता हो। एक्सटेम्पोर का अर्थ है बिना पूर्व तैयारी के, यानी a statement spoken without previous preparation, अर्थात एक ऐसा कथन कहना जो बिना पूर्व तैयारी के कहा गया हो। एपिटाफ का अर्थ है समाधि लेख, यानी words inscribed on a tomb, अर्थात कब्र पर खुदाई करके लिखा गया यादगार लेख।
नोमोलॉजी का अर्थ है विधि विज्ञान, यानी द स्टडी ऑफ़ लॉ, अर्थात कानून या विधि का अध्ययन करना। आर्कियोलॉजी का अर्थ है पुरातत्व विज्ञान, यानी the study of ancient things, अर्थात प्राचीन वस्तुओं का अध्ययन। प्लेजियरिज्म का अर्थ है साहित्यिक चोरी, यानी to steal the writings of other persons, अर्थात दूसरे लोगों द्वारा लिखे गए लेख की चोरी करना। प्लेटिट्यूड का अर्थ है सामान्योक्ति, यानी a statement that is spoken obviously true, अर्थात एक ऐसा कथन जो स्पष्ट रूप से सत्य बोला गया हो। इनडेलिबल अर्थात अमिट, यानी that which can not be erased और रिमूव्ड, अर्थात जिसे मिटाया या हटाया ना जा सके। पैंथियन का अर्थ है सर्वेश्वर मंदिर, यानी a kind of temple dedicated to all gods, अर्थात एक ऐसा मंदिर जो सभी देवताओं को समर्पित हो। डेमोग्राफी का अर्थ है जनसांख्यिकी, यानी द स्टडी ऑफ़ पॉपुलेशन, अर्थात जनसंख्या का अध्ययन करना। लिम्नोलॉजी का अर्थ है सरोवर या तालाब विज्ञान, यानी the study of physical phenomenon of lakes, अर्थात झीलों की भौतिक घटना का अध्ययन करना। सेट थ्री साइकाइट्रिस्ट का अर्थ है मनोरोग विशेषज्ञ, यानी द स्पेशलिस्ट ऑफ़ मेंटल और इमोशनल डिस्टर्बेंस, अर्थात मानसिक या भावात्मक परेशानियों का विशेषज्ञ। विस्पर का अर्थ है फुसफुसाना, यानी to speak in a very low sound, अर्थात बहुत धीमे स्वर या ध्वनि में बोलना। अनफैदमेबल का अर्थ है अथाह, यानी a very deep place on which bottom can not be reached, अर्थात ऐसा गहरा स्थान जिसके तल तक नहीं पहुँचा जा सकता।
बुटीक का अर्थ है दुकान, यानी a small shop that sells all the fashionable clothes and cosmetic goods अर्थात एक छोटी सी दुकान जो सभी लोकप्रिय कपड़े और सौंदर्य सामग्री को बेचती है। ट्यूमर का अर्थ है गाठिया रोग, यानी the abnormal growth in some part of the body अर्थात शरीर के किसी भी भाग में असाधारण वृद्धि होना। हाइपरटेंशन का अर्थ है रक्तचाप बढ़ना, यानी सडन हाई ब्लड प्रेशर अर्थात अचानक रक्त के दबाव का बढ़ जाना। हाइपोटेंशन का अर्थ है रक्तचाप घटना, यानी सडन लो ब्लड प्रेशर अर्थात अचानक रक्तचाप का घट जाना। एम्फीबियस का अर्थ है उभयचर, यानी a creature of both land and water अर्थात भूमि और जल दोनों में रहने वाला प्राणी। सिडिशन का अर्थ है राजद्रोह, यानी the speech to incite the public against the government अर्थात एक ऐसा भाषण जो जनता को सरकार के खिलाफ भड़का दे। आर्मिस्टिस का अर्थ है युद्ध विराम, यानी the agreement between two belligerents to stop fighting अर्थात दो युद्धरत देशों के बीच युद्ध विराम के लिए समझौता। यूनैनिमस का अर्थ है एकमत, यानी some decision on one matter अर्थात किसी मामले पर एक जैसा निर्णय लेना। रैंसम का अर्थ है फिरौती या मूल्य मुक्ति, यानी the amount of money which is paid to release the person अर्थात व्यक्ति को छुड़ाने या मुक्त कराने के लिए जो पैसा दिया जाता है। फौना का अर्थ है पशु या जानवर, यानी an animal of a particular region और एरिया अर्थात किसी विशेष क्षेत्र का जानवर या पशु। फ्लोरा का अर्थ है पेड़ पौधे, यानी the plants of particular area अर्थात किसी विशेष क्षेत्र या जगह का पौधा।
बाइपेड का अर्थ है दो पैरों वाला जानवर, यानी the animal which have two feet, अर्थात ऐसा जानवर जिसके दो पैर हैं। क्वाड्रुपेड का अर्थ है चौपाया, यानी the animal which have four feet, अर्थात ऐसा जानवर जिसके चार पैर होते हैं। वर्सो का अर्थ है बाईं तरफ़ का पेज, यानी any page of left side, अर्थात बाईं तरफ़ का कोई भी पेज। रेक्टो का अर्थ है दाहिने तरफ़ का पेज, यानी any page of right side, अर्थात दाहिने तरफ़ का कोई भी पेज। इफेमरल का अर्थ है क्षणिक, यानी a very short time of period, अर्थात बहुत कम समय। पोस्ट स्क्रिप्ट का अर्थ है उपलेख, यानी in a letter anything is written after signature, अर्थात हस्ताक्षर के बाद पत्र में लिखी गई कोई बात। सेट फोर पेनिनसुला का अर्थ है प्रायद्वीप, यानी the land which is totally surrounded by sea, अर्थात ऐसा भूभाग जो चारों तरफ़ से समुद्र से घिरा हो। कैलीग्राफी का अर्थ है सुलेखन, यानी the art of beautiful handwritings, अर्थात सुंदर लिखने की कला। हॉर्टिकल्चर का अर्थ है बागवानी, यानी the art of growing vegetables, fruits and flowers, अर्थात सब्जियों, फलों एवं फूलों को उगाने की कला। स्कल्पचर का अर्थ है मूर्तिकला, यानी the art of carving figures on wood, stone और क्ले, अर्थात लकड़ी, पत्थर या मिट्टी पर खुदाई करके बनाया गया चित्र। कार्टोग्राफी का अर्थ है मानचित्र बनाने की कला, यानी the art of making map, अर्थात मानचित्र बनाने की कला।
सिरेमिक्स का अर्थ है मिट्टी की वस्तु बनाना, यानी the art of making objects from clay, अर्थात मिट्टी के द्वारा बर्तन, खिलौने या अन्य वस्तु बनाने की कला। डैम का अर्थ है बाँध, यानी the artificial lake for restoring water, अर्थात पानी को इकट्ठा करने की बनावटी झील या जलाशय। एक्वेरियम का अर्थ है जल जीवशाला, यानी the artificial pond where fish and plants are kept, अर्थात वो बनावटी तालाब जहाँ मछली और पौधों को रखा जाता है। प्रीफेस का अर्थ है भूमिका या प्रस्तावना, यानी the introducing part of a book, अर्थात किसी किताब का शुरुआती भाग। ऑनरेरी का अर्थ है अवैतनिक, यानी अ वर्क विदाउट सैलरी, अर्थात काम के बदले पैसा ना मिलना या तनख्वाह ना मिलना। इलेजिबल का अर्थ है अपठनीय, यानी that which can not be read, अर्थात जिसको पढ़ा ना जा सके। इनकरेजिबल का अर्थ है जिसे ठीक ना किया जा सके, यानी that can not be correct, अर्थात जिसको ठीक ना किया जा सके। इनफ्लेमेबल का अर्थ है ज्वलनशील, यानी that which can easily set on fire, अर्थात जहाँ आसानी से आग लगाई जा सके। लिंग्विस्ट का अर्थ है भाषा ज्ञानी, यानी one who knows many languages, अर्थात जो कई भाषाओं का जानकार हो। मर्सनरी का अर्थ है भाड़े का या किराए का, यानी वर्किंग फॉर मनी, अर्थात पैसे के लिए काम करना। मॉर्चरी का अर्थ है मुर्दाघर, यानी a place where dead bodies are kept for postmortem, अर्थात एक ऐसा स्थान जहाँ पर शवों को शव परीक्षण के लिए रखा जाता है।
एंथ्रोपिस्ट का अर्थ है मानव प्रेमी, यानी a person who loves mankind अर्थात वो व्यक्ति जो मानवता से प्रेम करता हो। ऑब्सोलीट का अर्थ है अप्रचलित, यानी that which is no longer in use अर्थात जिसे लंबे समय से प्रयोग में ना लाया गया हो। ओपेक का अर्थ है अपारदर्शी, यानी that which cannot be seen through अर्थात जिसके आर पार देखा ना जा सके। पैनेशिया का अर्थ है रामबाण, यानी a remedy for all kinds of disease अर्थात सभी प्रकार के रोगों के लिए एक उपचार। सेट फाइव ऑर्थोडॉक्स का अर्थ है रूढ़िवादी, यानी having the conventional beliefs in matter of religion अर्थात धार्मिक मामलों में पुराने विचार रखना। पॉलीएंड्री का अर्थ है बहुपति प्रथा, यानी having more than one husband at the same time अर्थात एक समय में एक से अधिक पति रखना। पॉलीगैमी का अर्थ है बहुपत्नी प्रथा, यानी having more than one wife at the same time अर्थात एक समय में एक से अधिक पत्नी रखना। रिक्लूज का अर्थ है संन्यासी, यानी a person who lives alone and avoids people अर्थात वो व्यक्ति जो एकांत में रहता है तथा लोगों को अनदेखा करता है। टीटोटलर का अर्थ है शराब ना पीने वाला, यानी a person who does not take any alcoholic drinks अर्थात वो व्यक्ति जो किसी प्रकार की शराब नहीं पीता। ट्रांसपेरेंट का अर्थ है पारदर्शक, यानी that which can be seen through अर्थात जिसके आर पार देखा जा सके।
यूजरर का अर्थ है सूदखोर, यानी a person who lends money at a very high interest अर्थात वो व्यक्ति जो अधिक ब्याज पर पैसा उधार देता है। वेटरन का अर्थ है अनुभवी व्यक्ति, यानी a person who has long experience अर्थात वो व्यक्ति जिसे लंबे समय से अनुभव हो। वॉलंटरी का अर्थ है स्वेच्छापूर्वक, यानी a work done by one's own free will अर्थात स्वेच्छा से किया गया कोई कार्य। वार्डरोब का अर्थ है कपड़े रखने की अलमारी, यानी a place where clothes are kept अर्थात वो स्थान जहाँ कपड़े रखे जाते हैं। विडोअर का अर्थ है विधुर, यानी a man whose wife is dead अर्थात वो व्यक्ति जिसकी पत्नी मर गई हो। फेलनी का अर्थ है महाअपराध, यानी a serious crime like murder अर्थात गंभीर अपराध जैसे हत्या या आगजनी। रिमांड का अर्थ है हवालात में वापस भेजना, यानी a criminal who is sent back into the custody for further investigation अर्थात एक अपराधी जिसे पुनः आगे की पूछताछ के लिए हिरासत में भेज दिया गया हो। रिसेस का अर्थ है गुप्त स्थान, यानी a secret place where it is difficult to reach अर्थात एक ऐसी रहस्यमयी जगह जहाँ पहुँचना कठिन है। फंबल का अर्थ है टटोलना, यानी सर्च इन द डार्कनेस अर्थात अंधकार में खोजना। कन्वेंटिकल का अर्थ है गुप्त धार्मिक सभा, यानी अ सीक्रेट रिलीजियस मीटिंग अर्थात एक गुप्त धार्मिक सभा।
एंडोर्समेंट का अर्थ है हस्ताक्षर, यानी a signature on the back side of a paper और अ चेक, अर्थात किसी पेपर या चेक के पीछे तरफ़ किया गया हस्ताक्षर। सेट सिक्स कंट्राइट का अर्थ है पश्चाताप से भरा, यानी to show very deep sorrow for wrong working, अर्थात गलत कार्यों के लिए बहुत गहरा पश्चाताप दिखाना। एक्सकर्जन का अर्थ है सैर सपाटा, यानी a short journey for pleasure, अर्थात आनंद लेने के लिए की गई छोटी यात्रा। मैक्सिम का अर्थ है कहावत, यानी a short expression of general truth, अर्थात सामान्य सच्चाई का एक लघु कथन। माइग्रेटरी का अर्थ है देशांतरण या स्थानांतरण, यानी a bird that comes and goes with season, अर्थात वे पक्षी जो मौसम या ऋतु परिवर्तन होने पर देश छोड़कर चले जाते हैं। इगैलिटेरियनिज्म का अर्थ है समतावादी, यानी where all people are consider as equal and have the same rights and opportunities, अर्थात जहाँ पर सभी लोगों को समान समझा जाता है, समान अधिकार प्राप्त हो तथा समान सौभाग्य भी प्राप्त हो। लेकॉनिक का अर्थ है संक्षिप्त रूप में, यानी to use few words to express, अर्थात अभिव्यक्ति करने के लिए कुछ शब्दों का प्रयोग करना। डॉगमा का अर्थ है हठ धर्मिता, यानी टू एक्सेप्ट विदाउट क्वेश्चंस, अर्थात बिना किसी प्रश्न किए विचारों को स्वीकार कर लेना। हेडोनिज्म का अर्थ है सुखवाद, यानी where the pleasure is the chief end, अर्थात जहाँ आनंद ही सबसे बड़ा या मुख्य अंत है।
एग्नोस्टिसिज्म का अर्थ है अज्ञेयवाद या संशयवाद, यानी one who believes that nothing can be said about the existence of God. अर्थात वो व्यक्ति जो ये विश्वास करता है कि ईश्वर के अस्तित्व के बारे में कुछ भी नहीं जाना जा सकता। एनेक्डोट का अर्थ है चुटकुला या किस्सा, यानी a short humorous story of a person or event. अर्थात किसी व्यक्ति या घटना के बारे में एक लघु हास्यात्मक कथा। हॉरोलॉजी का अर्थ है समय विज्ञान, यानी द साइंस ऑफ़ टाइम, अर्थात समय का विज्ञान। अनाटमी का अर्थ है शरीर रचना विज्ञान, यानी the science of the physical structure of the body, अर्थात शरीर रचना या शरीर की बनावट का विज्ञान। ईटियोलॉजी का अर्थ है रोग विज्ञान, यानी the science which study the cause of disease, अर्थात एक ऐसा विज्ञान जो रोग के कारणों का अध्ययन करता है। कालोलॉजी का अर्थ है सौंदर्य विज्ञान, यानी the science of human beauty, अर्थात मानव की सुंदरता का अध्ययन करने वाला विज्ञान। क्रिमिनोलॉजी का अर्थ है अपराध विज्ञान, यानी the science of crimes and criminals, अर्थात अपराधों और अपराधियों का विज्ञान। स्केल्टन का अर्थ है कंकाल, यानी a fleshless framework of human और एनिमल बॉडी, अर्थात मानव या पशु के शरीर की ऐसी संरचना जो बिना मांस के हो। ऑर्निथोलॉजी का अर्थ है पक्षी विज्ञान, यानी द साइंस ऑफ़ बर्ड्स, अर्थात पक्षियों का विज्ञान। एनसाइक्लोपीडिया का अर्थ है विश्वकोश, यानी the book that contains the information from all branches of knowledge, अर्थात एक ऐसी पुस्तक जिसमें ज्ञान की सभी शाखाओं से संबंधित तथ्य हों।
सेट सेवन टर्मिनोलॉजी का अर्थ है शब्दावली विज्ञान, यानी a science which deals with the proper use of terms अर्थात वो विज्ञान जो उचित शब्दों का चयन करता है। ज्यूरिस्प्रूडेंस का अर्थ है विधि शास्त्र यानी the science and philosophy of human law अर्थात मानव कानून का विज्ञान और दर्शन। पोस्थ्यूमस का अर्थ है मरणोपरांत, यानी a born of child after his father's death अर्थात पिता की मृत्यु के बाद पैदा होने वाला बच्चा, या the book which published after the death of the author अर्थात लेखक की मृत्यु के बाद जो किताब प्रकाशित होती है। कॉफिन का अर्थ है ताबूत, यानी a box where dead body is kept before burial अर्थात एक ऐसा डिब्बा जिसमें शवों को दफन करने से पहले रखा जाता है। कंपेंडियम का अर्थ होता है सारांश, यानी the gist of the subject matter अर्थात विषय वस्तु का संक्षिप्त। स्पिरिचुअलिज्म का अर्थ है आध्यात्मवाद, यानी the belief that in the world the only reality is spirit अर्थात इस संसार में ये विश्वास करना कि केवल आत्मा ही सत्य है। किंडरगार्टन का अर्थ है छोटे बच्चों के लिए स्कूल, यानी the school for very young children अर्थात एक ऐसा स्कूल जिसमें बहुत छोटे छोटे बच्चे पढ़ते हों। रिसाइट का अर्थ है सस्वर पढ़ना, यानी टू स्पीक और read loud by and fluently अर्थात खुलकर तेज़ी से बोलना या पढ़ना। स्कलरी का अर्थ है बर्तन धोने का घर, यानी a room for washing vessels अर्थात एक कमरा जहाँ पर रसोई घर का बर्तन धुला जाता है।
एटिकेट का अर्थ है शिष्टाचार, यानी फॉर्मल बिहेवियर अमंग पीपल, अर्थात लोगों के बीच में औपचारिक व्यवहार करना। पोर्टिको का अर्थ है द्वार मंडप, यानी a roof supported by pillars at the entrance of a building, अर्थात इमारत में प्रवेश करते समय खंभों द्वारा सहारा देकर बनाई गई छत। प्रिविलेज का अर्थ है विशेषाधिकार, यानी the rights and advantage provided to a person, अर्थात किसी व्यक्ति को दिया गया अधिकार या लाभ। रेम्यूनरेशन का अर्थ है का मेहनताना, यानी to pay money for work और सर्विस, अर्थात काम या सेवा के लिए दिया जाने वाला धन। रिपेट्रिएट का अर्थ है स्वदेश वापसी करना, यानी back to one's own country, अर्थात अपने देश वापस लौटना या आना। रिकंसाइल का अर्थ है मेल मिलाप या समझौता, यानी अ हार्मनी और agreement between two party और इशू, अर्थात दो मुद्दों या दो समूहों के बीच सामंजस्य या सहमति। रिटिसेंट का अर्थ है अल्पभाषी, यानी the person who speak very less, अर्थात वो व्यक्ति जो बहुत कम बोलता हो। सरमन का अर्थ है उपदेश, यानी a debate on a religious topic, अर्थात धार्मिक विषय पर बहस करना या वार्तालाप करना। सेट एट। स्टेबल का अर्थ है अस्तबल, यानी a place where horses are kept, अर्थात वो स्थान जहाँ घोड़ों को रखा जाता है। गैलरी का अर्थ है कला वीथिका, यानी a place where works of art are display, अर्थात वो स्थान जहाँ पर कलाकृतियों को प्रदर्शनी के तौर पर दिखाया जाता है।
मोनेस्ट्री का अर्थ है मठ, यानी a place where monks live यानी वो स्थान जहाँ पर साधु संत रहते हैं। आर्सनल का अर्थ है आयुधशाला, यानी a place or building where military weapons are prepared or stored अर्थात वो स्थान या इमारत जहाँ पर सैनिक औज़ार बनाए और संरक्षित किए जाते हैं। बैरक्स का अर्थ है बैरक या फौजियों के रहने का स्थान, यानी a building where soldiers live अर्थात वो इमारत जहाँ पर सिपाही रहते हैं। इंपोर्ट का अर्थ है आयात, यानी to bring the things from the foreign country अर्थात विदेश से वस्तुओं को मंगाना। एक्सपोर्ट का अर्थ है निर्यात, यानी to send the things to foreign country अर्थात वस्तुओं को विदेशों में भेजना। इक्वेनिमिटी का अर्थ है धैर्य, यानी टू हैव कामनेस और पेशेंस अर्थात शांति या धैर्य बनाए रखना। अनएक्सप्लिकेबल का अर्थ है अवर्णनीय, यानी that can not be explained अर्थात जिसका वर्णन ना किया जा सके। विंसिबल का अर्थ है पराजय, यानी दैट कैन बी डिफीटेड अर्थात जिसको हराया जा सके। परसेप्टिबल का अर्थ है बोधगम्य, यानी that which can be perceived अर्थात जिसको आसानी से समझा जा सके। मैमल का अर्थ है स्तनधारी जीव, यानी the animal that feeds its young with milk अर्थात वो जानवर जो अपने बच्चों को दूध पिलाता हो। एक्सप्रेसिबल का अर्थ है अभिव्यक्त करने योग्य, यानी that which can be expressed in words अर्थात जिसको शब्दों में व्यक्त किया जा सके।
वल्नरेबल का अर्थ है असुरक्षित, यानी that which can be easily damaged और हर्ट, अर्थात जिसको आसानी से घायल या बर्बाद किया जा सके। एक्सेसिबल का अर्थ है सुगम, यानी a place where can be easily reached, अर्थात वो जगह जहाँ आसानी से पहुँचा जा सके। होर्ड का अर्थ है कोष या खजाना, यानी carefully saved and store of money, अर्थात सावधानी पूर्वक सुरक्षित और इकट्ठा करके रखा गया धन। इंटरसेप्ट का अर्थ है बीच में रोकना या बाधा डालना, यानी टू चेक और स्टॉप बिटवीन बिगनिंग और एंड, अर्थात शुरू और अंत के बीच में ही रोकना। हॉस्पिटैलिटी का अर्थ है आतिथ्य सत्कार, यानी to receive the guests warmly, अर्थात अतिथियों का गर्मजोशी के साथ स्वागत करना। सेट नाइन। साइनोश्योर का अर्थ है आकर्षण का केंद्र, यानी द सेंटर ऑफ अट्रैक्शन, अर्थात आकर्षण या मोहित करने का केंद्र। परस्पिकेशियस का अर्थ है कुशाग्र बुद्धि वाला, यानी क्विक टू जज एंड अंडरस्टैंड, अर्थात जो निर्णय लेने में या समझने में देर ना करे। कस्टोडियन का अर्थ है परिरक्षक, यानी the person who take care of a public building, अर्थात वो व्यक्ति जो सार्वजनिक इमारत की देखभाल करता हो। कोरोनेशन का अर्थ है राज्याभिषेक, यानी the ceremony which is organised at the crowning of a king, अर्थात समारोह जो राजा के राज्याभिषेक के अवसर पर आयोजित किया जाता है।
सबमर्ज का अर्थ है पानी में डुबोना, यानी to sink something into the water, अर्थात पानी में किसी वस्तु को पूर्णतः डुबो देना। प्रोक्रेस्टिनेट का अर्थ है स्थगित करना, यानी to put off for a long time, अर्थात लंबे समय के लिए टाल देना। फेस्टून का अर्थ है बंदनवार या झालर, यानी a chain of flowers, leaves and ribbons, अर्थात फूलों, पत्तियों और फीते की बनी कड़ी या जंजीर। असाइलम का अर्थ है शरण स्थल, यानी a place where one can get shelter, अर्थात वो स्थान जहाँ पर व्यक्ति शरण पा सकता है। डाइवर्जन का अर्थ है मार्ग या दिशा बदलने की क्रिया, यानी चेंज ऑफ डायरेक्शन और वे, अर्थात दिशा या मार्ग में परिवर्तन करना। लेगसी का अर्थ है पैतृक संपत्ति, यानी the property which is left by a person willingly, अर्थात वो संपत्ति जो एक पुरुष द्वारा इच्छापूर्वक छोड़ दी गई हो। ट्रांसफॉर्मेशन का अर्थ है रूपांतरण, यानी to change in structure, appearance and quality, अर्थात संरचना, बनावट और गुण में परिवर्तन करना। पैसिफिज्म का अर्थ है शांतिवाद, यानी the principle in which peace is followed during the war, अर्थात एक ऐसा सिद्धांत जिसमें शांति का अनुसरण किया जाता है। परवर्जन का अर्थ है अस्वाभाविक, यानी to change something abnormally and unnaturally, अर्थात असाधारण और अप्राकृतिक परिवर्तन करना। ट्रांजिशनल का अर्थ है संक्रमण या परिवर्तन का काल, यानी to change from one condition to another, अर्थात एक स्थिति से दूसरी स्थिति में परिवर्तन होना। कंजेनिटल का अर्थ है जन्मजात या पैदाइशी, यानी from the beginning of the birth, अर्थात जन्म के समय से ही।
इथोज का अर्थ है लोकाचार, यानी the features of a culture अर्थात एक संस्कृति की विशेषता या लक्षण। थियोगैमी का अर्थ है ईश विवाह, यानी द मैरिज ऑफ़ गॉड अर्थात ईश्वर की शादी। प्रोटेगनिस्ट का अर्थ है कहानी का मुख्य पात्र, यानी the main character of a story अर्थात कहानी का मुख्य पात्र या चरित्र। ऑर्फन का अर्थ है अनाथ, यानी a child whose parents are dead अर्थात वो बच्चा जिसके माता पिता की मृत्यु हो चुकी है। अस्वाभाविक, यानी to change something abnormally and unnaturally अर्थात असाधारण और अप्राकृतिक परिवर्तन करना। ट्रांजिशनल का अर्थ है संक्रमण या परिवर्तन का काल, यानी to change from one condition to another अर्थात एक स्थिति से दूसरी स्थिति में परिवर्तन होना। कंजेनिटल का अर्थ है जन्मजात या पैदाइशी, यानी from the beginning of the birth अर्थात जन्म के समय से ही। इथोज का अर्थ है लोकाचार, यानी the features of a culture अर्थात एक संस्कृति की विशेषता या लक्षण। थियोगैमी का अर्थ है ईश विवाह, यानी द मैरिज ऑफ़ गॉड अर्थात ईश्वर की शादी। प्रोटेगनिस्ट का अर्थ है कहानी का मुख्य पात्र, यानी the main character of a story अर्थात कहानी का मुख्य पात्र या चरित्र। ऑर्फन का अर्थ है अनाथ, यानी a child whose parents are dead अर्थात वो बच्चा जिसके माता पिता की मृत्यु हो चुकी है। संकलित करना, यानी to collect information and arrange it in a book अर्थात सूचनाओं को इकट्ठा करके उन्हें एक किताब में सुव्यवस्थित करना।
गैगल का अर्थ है स्त्रियों का समूह, यानी a group of loquacious girls और वुमेन, अर्थात बातूनी लड़कियों या औरतों का झुंड या समूह। लेजिबल का अर्थ है पठनीय, यानी that can be easily read, अर्थात जिसे आसानी से पढ़ा जा सके। कंटेम्प्ररी का अर्थ है समकालीन, यानी that happens at the same time और सेम पीरियड, अर्थात वो जो एक ही समय में घटित होता है। एंथोलॉजी का अर्थ है गद्य या पद्य समूह, यानी a collection of prose and poetry, अर्थात गद्य या पद्य का संग्रह। एरिस्टोक्रेसी का अर्थ है कुलीन तंत्र, यानी a government by the person of highest class, अर्थात उच्च वर्ग के लोगों की सरकार। मेरिटोक्रेसी का अर्थ है बुद्धिजीवियों की सरकार, यानी a government by the intellectual persons, अर्थात बुद्धिमान लोगों की सरकार। कंसेंसस का अर्थ है सर्वसम्मति, यानी a unanimous decision at an issue, अर्थात किसी मुद्दे पर एकमत निर्णय। इंटरवेंस का अर्थ है हस्तक्षेप करना, यानी to interfere among others in a time, अर्थात दूसरों के मामले में दखल देना। कैरेवेन का अर्थ है काफिला, यानी a group of people making a journey together for safety, अर्थात लोगों का समूह जो यात्रा के समय अपनी सुरक्षा के लिए बनाया जाता है। ग्रम्बल का अर्थ है गरजना या भनभनाना, यानी टू कंप्लेन एंग्रीली, अर्थात क्रोधपूर्वक शिकायत करना।
रेवोल्यूशन का अर्थ है क्रांति, यानी a great change in the government of a country by the large number of people violently अर्थात हिंसात्मक तरीके से अधिक संख्या में लोगों द्वारा देश की सरकार में किया गया बड़ा परिवर्तन। प्लूटोक्रेसी का अर्थ है धनिक तंत्र, यानी a government by the rich and powerful class अर्थात धार्मिक और ताकतवर लोगों की सरकार। ट्रांसमोग्रिफिकेशन का अर्थ है पूर्ण बदलाव, यानी to change something completely in surprising way अर्थात आश्चर्यजनक तरीके से किया गया पूर्ण परिवर्तन या बदलाव। सेट इलेवन। मोनार्की का अर्थ है राजतंत्र, यानी a government by a king और क्वीन अर्थात राजा या रानी का शासन। ऑलिगार्की का अर्थ है अल्पतंत्र, यानी rule by a few people अर्थात कुछ लोगों द्वारा शासन किया जाना। मिसोलॉजिस्ट का अर्थ है शिक्षा द्वेषी यानी a person who hated education अर्थात वो व्यक्ति जो शिक्षा से घृणा करता है। जूफोबिया का अर्थ है जानवरों से भय, यानी फियर ऑफ़ एनिमल्स अर्थात जानवरों से भय या डर। पोस्टेरिटी का अर्थ है भावी पीढ़ी, यानी the coming generation in future अर्थात भविष्य में आने वाली पीढ़ी। सिंपोजियम का अर्थ है छोटा समारोह, यानी a conference for the discussion on a particular subject अर्थात किसी विशेष विषय पर सामूहिक बातचीत के लिए बुलाई गई सभा। सेंसस का अर्थ है जनगणना, यानी an official counting of the whole population अर्थात जनसंख्या की सरकारी गिनती करना।
प्रोमिस्क्यूअस का अर्थ है व्याभिचारी व्यक्ति, यानी हैविंग मैनी सेक्सुअल पार्टनर्स अर्थात एक से अधिक व्यक्तियों से सेक्स करने वाला व्यक्ति। कोरियोग्राफी का अर्थ है तालबद्ध नृत्य, यानी to create a stage dance अर्थात रंगमंच नृत्य की रचना करना। पेरोरेशन का अर्थ है उपसंहार, यानी the final part of a speech in which the speaker gives a summary of main point अर्थात किसी भी भाषण का अंतिम भाग जिसमें वक्ता पूरे भाषण का निचोड़ व्यक्त करता है। इलिटरेट का अर्थ है अनपढ़ या अशिक्षित, अर्थात a person who can neither read nor write अर्थात वो व्यक्ति जो ना तो पढ़ सकता है और ना लिख सकता है। असॉल्टर का अर्थ है आक्रमणकारी या हमलावर, यानी वन हु अटैक्स फ़र्स्ट अर्थात वो व्यक्ति जो सर्वप्रथम आक्रमण करता है। मेलन्यूट्रिशन का अर्थ है कुपोषण, यानी a poor condition of health due to the lack of food अर्थात भोजन के अभाव में स्वास्थ्य खराब होना या बिगड़ना। सरकमस्टांस का अर्थ है परिस्थिति या दशा, यानी the conditions and facts that are connected with a person और इवेंट अर्थात ऐसी दशा और तथ्य जो किसी व्यक्ति या घटना से जुड़े हों। ग्राफोलॉजिस्ट का अर्थ है हस्तलेखा विशेषज्ञ, यानी अ पर्सन हु जजेस हैंडराइटिंग्स अर्थात वो व्यक्ति जो हस्तलेखा का विश्लेषण करता है। ब्लैस्फेमी का अर्थ है ईश्वर निंदा या धर्म की निंदा, यानी a person who insults God और रिलीजन अर्थात वो व्यक्ति जो ईश्वर और धर्म की निंदा करता है।
ऑमनिबस का अर्थ है सर्वसंग्रह, यानी टुगेदर ऑफ़ ऑल थिंग्स, अर्थात सभी वस्तुओं को इकट्ठा करना। रेप्लिका का अर्थ है प्रतिकृति, यानी the exact copy of a work of art, अर्थात किसी भी रचना की हूबहू नकल। रीथ का अर्थ है पुष्पाहार या माला, यानी अ गार्लैंड ऑफ़ फ्लावर्स, अर्थात फूलों की माला। किंगडम का अर्थ है राज्य, यानी a country ruled by king और क्वीन, अर्थात एक देश जो किसी राजा या रानी के द्वारा शासित किया जाता हो। एक्सोडस का अर्थ है विदाई या बहिर्गमन, यानी a departure from one place to another, अर्थात एक स्थान से दूसरे स्थान के लिए निर्गमन। प्रोटेक्टोरेट का अर्थ है संरक्षित राज्य, यानी a country that is protected by a strong state, अर्थात एक ऐसा देश जो किसी मज़बूत देश के द्वारा संरक्षण प्राप्त करता हो। करिकुलम का अर्थ है पाठ्यक्रम, यानी a syllabus of studying in a school और कॉलेज, अर्थात स्कूल या कॉलेज में पाठ्य विवरण। एनफ्रेंचाइज का अर्थ है मताधिकार देना, यानी to give the right to vote, अर्थात किसी को वोट देने का अधिकार प्रदान करना। हार्वेस्ट का अर्थ है फ़सल काटकर इकट्ठा करना, यानी to cut and gather of grains, अर्थात अनाजों को काटना और इकट्ठा करना। Xenophobia का अर्थ है विदेशियों से भय, यानी फियर ऑफ़ फॉरेनर्स, अर्थात विदेशी व्यक्तियों से डर। ट्रैम्पल का अर्थ है कुचलना या रौंदना, यानी to crash under the feet, अर्थात पैर के नीचे कुचल देना।
मोनोगैमी का अर्थ है एक पत्नी या एक पति प्रथा, यानी marriage with a single man or woman, अर्थात एक ही पति या पत्नी से विवाह करना। प्रीमोनिशन का अर्थ है पूर्व सूचना, यानी to predict of an impending danger, अर्थात निकट भविष्य में होने वाले खतरे के बारे में भविष्यवाणी करना। मिन्स का अर्थ है कीमा करना या छोटे छोटे टुकड़ों में काटना, यानी to cut into small pieces, अर्थात छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना। सेट थर्टीन डायरेक्टिव का अर्थ है यानी to give instructions to someone, अर्थात किसी को सूचना देना। ऑटोफोबिया का अर्थ है स्वयं से भय, यानी फियर ऑफ वन सेल्फ, अर्थात अपने आप से डरना। नीक्रोफोबिया का अर्थ है शव से डर, यानी फियर ऑफ डेड बॉडी, अर्थात मृतक शरीर से डर लगना। एम्प्यूटेशन का अर्थ है अंग विच्छेदन, यानी to cut off arms and legs from the body by surgery, अर्थात शल्य चिकित्सा द्वारा शरीर से हाथ और पैर को काट लेना। इकोफोबिया का अर्थ है घर के चारों ओर की वस्तुओं से डर, यानी fear of the surrounding of home, अर्थात घर के चारों ओर की वस्तुओं से डर लगना। रिटेलिएट का अर्थ है प्रतिशोध लेना, यानी to take revenge from his enemy, अर्थात अपने शत्रु से बदला लेना। कम्युनिके का अर्थ है सरकारी घोषणा, यानी a government announcement issued to the press, अर्थात प्रेस के लिए जारी की गई एक सरकारी घोषणा। म्यूटिलेशन का अर्थ है विकृति, यानी a damage part of the body by breaking or cutting, अर्थात टूटकर या कटकर विकृत किया गया शरीर का कोई भी अंग।
एयरोफोबिया का अर्थ है ऊंचाई से डर, यानी फियर ऑफ़ हाइट्स अर्थात ऊंचाई से डर लगना। प्रीच का अर्थ है उपदेश देना, यानी टू ओरेट अ रिलीजियस और मोरल स्पीच अर्थात धार्मिक या नैतिक उपदेश देना। हिंचमैन का अर्थ है सेवक या अनुचर, यानी अ फेथफुल सर्वेंट अर्थात विश्वसनीय सेवक या नौकर। सेडिज्म का अर्थ है जो दूसरों के दुख से खुश होता है, अर्थात the person who derives pleasure from the pain of others अर्थात वो व्यक्ति जो दूसरों के दुख से स्वयं प्रसन्न होता है। डिफ़ॉल्ट का अर्थ है वादा खिलाफी करना, यानी to fail to pay the debt in time अर्थात समय के अंदर पैसा देने में असमर्थ होना। क्लेप्टोमेनिया का अर्थ है चोरी करने की आदत, यानी habit of stealing the articles अर्थात वस्तुओं को चोरी करने की आदत। मैलिस का अर्थ है दुर्भावना, यानी having the desire to harm others अर्थात दूसरों को नुकसान पहुँचाने की भावना रखना। वॉयलेट का अर्थ है उल्लंघन करना, यानी टू ब्रेक द लॉ और प्रोमिसेस अर्थात कानून या वादा तोड़ना या ना मानना। प्रिडिकमेंट का अर्थ है अप्रिय या कठिन स्थिति, यानी a difficult and dangerous situation अर्थात कठिन और खतरनाक स्थिति। सब्जुगेट का अर्थ है अधीन या दमन करना, यानी to bring under control in the war अर्थात युद्ध में शत्रु को अधीन करना या उसका दमन करना।
बेनेडिक्शन का अर्थ है आशीर्वाद, यानी the bless given by a priest, अर्थात एक संत द्वारा दी गई प्रतिज्ञा या आशीर्वाद। सेट 14 सुपरस्टिशन का अर्थ है अंधविश्वास, यानी that which is not based on reason और नॉलेज, अर्थात जो तर्क और ज्ञान पर आधारित ना हो। इंसिग्निया का अर्थ है अधिकार चिन्ह या बैज, यानी different marks of an office, अर्थात किसी कार्यालय के भिन्न भिन्न चिन्ह। कॉन्ग्रीगेशन का अर्थ है धर्म मंडली, यानी द असेंबली ऑफ प्रीस्ट्स, अर्थात पुजारियों की सभा। ह्यूमनिज्म का अर्थ है मानवतावाद, यानी लव फॉर मैनकाइंड, अर्थात मानवता के प्रति प्रेम। रिवाइव का अर्थ है पुनः जीवित करना या होश में लाना, यानी to bring back to live, अर्थात पुनः जीवन प्रदान करना। डायग्नोसिस का अर्थ है रोग के कारणों की पहचान की क्रिया, यानी to find out the disease and cure it, अर्थात रोग का पता लगाना और इसका उपचार करना। स्क्रिप्चर का अर्थ है धर्म ग्रंथ, यानी a book of religious nature, अर्थात धार्मिक प्रवृत्ति वाली किताब। अनोमली का अर्थ है असंगत, यानी something that is different from what is normal, अर्थात जो सामान्य से अलग हो। डेलीगेसी का अर्थ है प्रतिनिधित्व, यानी a person who is chosen to represent the view of a group of people and make decision for them, अर्थात लोगों के विचारों को अभिव्यक्त करने तथा उनके लिए निर्णय लेने के लिए चुना गया एक व्यक्ति।
वैनिश का अर्थ है एकाएक गायब हो जाना, यानी to disappear from the sight अर्थात दृश्य से ओझल हो जाना। क्रेडल का अर्थ है खटोला या बच्चे का पालना, यानी a bed for new born baby अर्थात हाल ही में पैदा हुए बच्चे के लिए बिस्तर। कम्युनलिज्म का अर्थ है संप्रदायवाद, यानी living together and sharing positions and responsibilities अर्थात एक साथ रहना और अपने अधिकारों और जिम्मेदारियों को बांटना। हाइव का अर्थ है मधुमक्खियों का छत्ता, यानी an artificial centre for honey bees अर्थात मधुमक्खियों के शहद के लिए बनावटी केंद्र। रिक्रिएशन का अर्थ है मनोरंजन, यानी अ रिफ्रेशमेंट और एम्यूजमेंट आफ्टर हार्ड वर्क अर्थात कठिन कार्य करने के बाद तरोताजा और मनोरंजन करना। नेशनलिज्म का अर्थ है राष्ट्रवाद, यानी a feeling of love and pride for the country अर्थात देश के लिए प्रेम और गर्व की भावना। इटर्नल का अर्थ है शाश्वत या अनंत, यानी दैट एग्जिस्ट फॉर एवर अर्थात जो हमेशा अस्तित्व में रहे। रेशियलिज्म का अर्थ है जातिवाद, यानी a feeling of love and devotion for a particular race अर्थात किसी विशेष जाति के लिए प्रेम और त्याग की भावना की। सेट 15 कैवेलियर का अर्थ है घुड़सवार, यानी a person who is expert in horse riding अर्थात वो व्यक्ति जो घोड़े की सवारी करने में कुशल हो। डिस्क्रिपेंसी का अर्थ है दो बातों में अंतर, यानी a difference between two things that should be the same अर्थात दो चीज़ों के बीच में अंतर जो एक जैसी हों।
एलिगेशन का अर्थ है प्रमाण रहित आरोप, यानी a false statement against a person, अर्थात किसी व्यक्ति के विरुद्ध झूठा वक्तव्य कहना। एनाइलेट का अर्थ है उन्मूलन करना, यानी टू डिस्ट्रॉय कंप्लीटली, अर्थात पूर्ण रूप से बर्बाद करना या नष्ट करना। एलिविएट का अर्थ है दुख या कष्ट को कम करना, यानी to reduce the sorrow and suffering, अर्थात दुख या दर्द को कम करना। एपिकल्चर का अर्थ है मधुमक्खियों का पालन, यानी to the cultivation and maintenance of bee hive, अर्थात मधुमक्खी का छत्ता उगाना और उसका रखरखाव करना। रेलिगेट का अर्थ है पद अवनति करना, यानी to reduce to a lower post, अर्थात नीचे पद पर करना। हाउंड का अर्थ है शिकारी कुत्ता, यानी a dog that is used for hunting और रेसिंग, अर्थात एक ऐसा कुत्ता जिसका प्रयोग शिकार और दौड़ के लिए किया जाता है। आर्बिटर का अर्थ है मध्यस्थ या पंच, यानी one who gives decision between two parties, अर्थात दो दलों के बीच निर्णय देने वाला व्यक्ति। कंटेजियस का अर्थ है स्पर्श से फैलने वाला रोग, यानी a disease that spreads by contact, अर्थात वो रोग जो संपर्क या स्पर्श से फैलता है। एलगरी का अर्थ है दृष्टांत कथा, यानी a story or play in which each character or event is a symbol representing an idea or a quality, अर्थात एक कहानी या नाटक जिसमें प्रत्येक पात्र या घटना एक प्रतीक होता है जो किसी विचार या गुण को प्रस्तुत करता है।
मोनोलॉग का अर्थ है स्वागत भाषण, यानी a drama in which a single character speaks, अर्थात नाटक जिसमें केवल एक पात्र बोलता है। एंटागोनिस्टिक का अर्थ है विपक्षी या विरोधी, यानी a hostility with the others, अर्थात दूसरों से दुश्मनी। एंटीबॉडी का अर्थ है प्रतिरक्षी, यानी a kind of substance in the body tending to neutralize others that are harmful, अर्थात रक्त में उपस्थित ऐसा पदार्थ जो हानिकारक तत्वों को नष्ट करता हो। पेंडेमिक का अर्थ है देशव्यापी महामारी, यानी अ वाइड स्प्रेडेड डिजीज, अर्थात विस्तृत क्षेत्र तक फैला हुआ रोग। आर्सनल का अर्थ है शस्त्रागार, यानी a place where military weapons are prepared and stored, अर्थात वो स्थान जहाँ सैनिक हथियार बनाए जाते हैं तथा रखे जाते हैं। नेचुरलिज्म का अर्थ है प्रकृतिवाद, यानी the idea that everything in the world and life is based on natural causes and law, अर्थात ये विचार कि संसार और जीवन में प्रत्येक वस्तु प्राकृतिक कारणों और नियमों पर आधारित है। सेट 16। मास्क का अर्थ है मुखौटा या नकाब, यानी अ ड्रामेटिक परफॉर्मेंस, अर्थात नाटकीय प्रदर्शन। ग्रेचुटस का अर्थ है निशुल्क, यानी टू डू विदाउट पेमेंट और फ्री ऑफ कॉस्ट, अर्थात बिना पैसे के या बिना कीमत लिए कार्य करना। प्रोडिजी का अर्थ है विलक्षण गुण संपन्न बालक, यानी a child who has remarkable talent, अर्थात एक बालक जिसमें अद्भुत प्रतिभा हो। बायलेटरल का अर्थ है द्विपक्षीय, यानी done by both sides और पार्टीज, अर्थात दो पक्षों या दलों द्वारा किया गया।
मिस इंटरप्रेट का अर्थ है गलत अर्थ लगाना, यानी to draw a false conclusion अर्थात गलत अर्थ को निकालना। सॉलिसिटस का अर्थ है उत्सुक, यानी a person who is anxious to help others अर्थात वो व्यक्ति जो दूसरों की सहायता के लिए सदैव उत्सुक रहता है। इंस्टेंटेनियस का अर्थ है तात्कालिक, यानी दैट हैपन्स इमीडिएटली अर्थात जो तुरंत घटित होता है। ट्रांसमाइग्रेशन का अर्थ है स्थान परिवर्तन, यानी to go from one place to another अर्थात एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना। सीरियल का अर्थ है अनाज, यानी a type of grain that is used for food अर्थात एक प्रकार का अनाज जो खाने में प्रयुक्त किया जाता है। यूनिलेटरल का अर्थ है एक पक्षीय, यानी डन बाय वन साइड और वन पार्टी अर्थात एक तरफ़ से या एक दल द्वारा किया गया। सपल का अर्थ है कोमल या लचीला, यानी that can be easily bend अर्थात जिसको आसानी से मोड़ा या घुमाया जा सके। कैपिटलिज्म का अर्थ है पूंजीवाद, यानी an economic system in which a country's business and industry are controlled by private owners. अर्थात एक आर्थिक व्यवस्था जिसमें देश का व्यापार और उद्योग गैर सरकारी मालिकों द्वारा नियंत्रित होता है। एम्बेजल का अर्थ है गबन करना, यानी one who uses public money for the sake of oneself अर्थात वो व्यक्ति जो जनता के पैसे को अपने स्वार्थ के लिए उपयोग करता है। हैपेजर्ड का अर्थ है अव्यवस्थित, यानी that which is in disorder अर्थात वो जो अव्यवस्थित अवस्था में हो।
हैवॉक का अर्थ है तबाही या बर्बादी, यानी the violence which is spread widely, अर्थात वो हिंसा जो विस्तृत स्तर पर फैल चुकी हो। एनोनिमस का अर्थ है गुमनाम, यानी a work or art whose author is unknown, अर्थात ऐसी रचना जिसके लेखक का पता ना हो। एंबुलेंस का अर्थ है आपात वाहन, यानी a van which carries sick or wounded people, अर्थात वो गाड़ी जो बीमार और घायल लोगों को ले जाती है। सेट 17 श्राउड का अर्थ है कफन, अर्थात वो कपड़ा जो शव पर लपेटा जाता है। सैक्रिलिज का अर्थ है अपवित्रीकरण, यानी टू पोल्यूट सेक्रेड थिंग्स और प्लेस, अर्थात पवित्र स्थान या वस्तु को गंदा करना या अपवित्र करना। ग्रेटिस का अर्थ है मुफ्त या निशुल्क, यानी that which is without fee, अर्थात वो जो बिना फीस का हो। ग्रेच्युटी का अर्थ है सेवानिवृत्ति के बाद मिलने वाला धन, यानी the money which is given after retirement, अर्थात वो धन जो सेवानिवृत्ति के बाद उपहार के रूप में दिया जाता है। फाइनरी का अर्थ है सुंदर चमकीले पोशाक, यानी the elegant and shining dress, अर्थात सुंदर और चमकीले दिखने वाले कपड़े। वर्जिन का अर्थ है कुंवारी, यानी a woman or girl who has no sexual experience, अर्थात वो औरत या लड़की जिसे यौन संबंधी अनुभव ना हो। पॉन का अर्थ है बंधक या गहन रखना, यानी to give his money or jewellery or other things to pay the rent, अर्थात किराया देने के लिए अपने धन या गहने या अन्य वस्तुओं को बंधक रखना। इम्यून का अर्थ है रोग मुक्त, यानी to free from the disease, अर्थात रोगों से मुक्ति पाना।
सिड्यूस का अर्थ है प्रलोभन देना, यानी to entice someone for sexual intercourse अर्थात किसी को यौन संबंध बनाने के लिए लुभाना। मोनोग्राम का अर्थ है दो या दो से अधिक अक्षरों का खाका बनाना, यानी to combine two or more than two letters in one design अर्थात एक ही रूपरेखा में दो या दो से अधिक अक्षरों को इकट्ठा करना। फॉन्डल का अर्थ है दुलारना, यानी टू लव हार्टली अर्थात दिल से चाहना या प्यार करना। एक्सप्लोर का अर्थ है खोजना, यानी to travel from one place to another with the purpose to learn about it अर्थात इस उद्देश्य से एक स्थान से दूसरे स्थान पर यात्रा करना कि कुछ इसके बारे में सीखा जा सके। कोalition का अर्थ है गठबंधन या सहमिलन, अर्थात meeting of two political parties for a purpose अर्थात किसी उद्देश्य के लिए दो राजनीतिक दलों का सहमिलन। रनवे का अर्थ है पथ, यानी a ground where aeroplanes are take off and land अर्थात वो स्थान जहाँ से जहाज़ उड़ता और उतरता है। कन्फेडरेसी का अर्थ है संयुक्त राज्य या संघ, यानी the union of states, parties और पर्सन्स, अर्थात राज्य, दल या व्यक्तियों का संघ। एम्फीथिएटर का अर्थ है गोलाकार या अंडाकार रंगमंडल, यानी a egg like building for games and amusement अर्थात एक अंडे के आकार की इमारत जहाँ पर खेल और मनोरंजन को आयोजित किया जाता है। हियरसे का अर्थ है अफवाह, यानी the wrong information was rumoured by someone अर्थात किसी के द्वारा झूठी अफवाह उड़ाना या फैलाना।
सेट एटीन वर्जन का अर्थ है ऐसी प्रति जो मूल प्रति से थोड़ा अलग हो, यानी the translation of original copy into another hard copy अर्थात मूल प्रति का अनुवाद किसी दूसरी मूल प्रति के रूप में करना। क्रेडुलस का अर्थ है सहज विश्वासी, यानी a person who easily believed अर्थात वो व्यक्ति जो आसानी से विश्वास कर लें। पैराट्रूप्स का अर्थ है वायुयान से पैराशूट द्वारा कूदने का प्रशिक्षण, यानी to give training for being dropped by parachute, अर्थात पैराशूट पहनकर या लेकर कूदने के लिए दिया जाने वाला प्रशिक्षण। पोर्नोग्राफी का अर्थ है काम वासना उत्पन्न करने वाली फ़िल्म, चित्र या साहित्य, यानी अ मूवी, पिक्चर और literature that arouse sexual desires, अर्थात एक ऐसी फ़िल्म या तस्वीर या साहित्य जो काम वासना को उजागर करती है। जेनोमेनिया का अर्थ है विदेशी चीज़ों के प्रति पागलपन, यानी the madness for foreign things और पर्सन, अर्थात विदेशी व्यक्ति या वस्तुओं के प्रति लगाव या पागलपन। डाइग्रेस का अर्थ है मुख्य विषय से हट जाना, यानी to turn away from the main topic, अर्थात मुख्य विषय से दूर हो जाना। नेप्टिज्म का अर्थ है भाई भतीजावाद, यानी to give a personal favour to his relatives, अर्थात अपने सगे संबंधियों का विशेष ध्यान देना। रिपब्लिक का अर्थ है गणतंत्र, यानी a government by elected representatives without a monarch, अर्थात एक ऐसी सरकार जो चुने गए प्रतिनिधियों द्वारा बनी हो। फाउल का अर्थ है गंदा या घिनौना, यानी अ डर्टी वर्क, अर्थात एकदम गंदा व बुरा कार्य।
गजेट का अर्थ है सरकारी सूचना पत्र, यानी a government notice board where the selection of the officers and public schemes are proclaimed. अर्थात वो सरकारी सूचना पत्र जिसमें अधिकारियों की नियुक्ति और सार्वजनिक घोषणाएँ की जाती हैं। मिसोकैप्निक का अर्थ है धूम्रपान से घृणा करना, यानी to hate to the smoking, अर्थात धूम्रपान से नफरत करना। मिसोनिस्ट का अर्थ है नई चीज़ों से घृणा करना, यानी a person who hates new things, अर्थात वो व्यक्ति जो नई वस्तुओं से घृणा करता है। मिसोलॉजिस्ट का अर्थ है ज्ञान से घृणा करने वाला, यानी a person who hates knowledge and learning, अर्थात वो व्यक्ति जो ज्ञान और सीख दोनों से घृणा करता हो। साइमल्टेनियस का अर्थ है समकालिक, यानी that happens at the same time, अर्थात जो एक ही समय में घटित हो। रेटिसेंट का अर्थ है कम बोलने वाला, यानी a person who speaks too little, अर्थात वो व्यक्ति जो बहुत कम बोलता हो। बूर्जियस अर्थात मध्यम वर्गीय, यानी who belongs to the middle class, अर्थात वो जो मध्य वर्ग से संबंधित है। डिजर्ट का अर्थ है भोजन के बाद खाया जाने वाला मीठा पकवान, यानी a sweet dish usually taken after the food, अर्थात भोजन लेने के पश्चात खाया जाने वाला मीठा पदार्थ। सेट 19 अमीलियोरेट अर्थात सुधार करना, यानी to improve better than the former, अर्थात पहले वाले की अपेक्षा सुधार करना। कोलोक्वियलिज्म अर्थात बोलचाल की शैली, यानी एनी स्पोकन लैंग्वेज, अर्थात कोई भी बोलचाल की भाषा।
इनोई का अर्थ है खिन्नता या ऊब, यानी a state of mental weariness अर्थात मानसिक थकान की अवस्था। युक्सोरियस का अर्थ है पत्नी प्रेमी, यानी a person who is foolishly fond of his wife अर्थात वो व्यक्ति जो पत्नी के लिए पागल हो जाए। एमनेस्टी का अर्थ है क्षमादान, यानी a general pardon to person or guilty अर्थात किसी अपराधी को क्षमादान देना। कॉरोबरेट का अर्थ है समर्थन करना, यानी to support a statement or theory अर्थात किसी कथन या सिद्धांत का समर्थन करना। डेमागॉग का अर्थ है भड़काने वाला नेता, यानी a person who instigate the public by his speech यानी वो व्यक्ति जो अपने भाषण द्वारा जनता को भड़का देता है। एपिग्राम का अर्थ है छोटी कविता, यानी अ शॉर्ट पोएम or phrase that express in a clever way अर्थात एक छोटी सी कविता या शब्द समूह जो विचारों को बड़ी चतुराई के साथ व्यक्त करती है। कॉन्फिस्केट का अर्थ है जब्त करना, यानी to seize someone's property by authority अर्थात अधिकार द्वारा किसी की संपत्ति जब्त कर देना। कॉम्पनसेट का अर्थ है क्षतिपूर्ति करना, यानी to give something to someone for the loss of things अर्थात चीज़ों के खोने पर किसी को कुछ हर्जाना देना। कॉन्समेशन का अर्थ है समापन, यानी the ending of any ceremony अर्थात किसी समारोह का समाप्त होना। डिक्टेटर का अर्थ है तानाशाह, यानी a ruler who uses force in order to make people obey अर्थात एक शासक जो अपने आदेश को मनवाने के लिए ताकत का उपयोग करता है। डिप्लोमेट का अर्थ है कूटनीतिज्ञ, यानी a person who is engaged in the diplomatic service of a country अर्थात वो व्यक्ति जो देश के राजनीतिक मामलों में व्यस्त हो। एक्सपिएट का अर्थ है पश्चाताप करना, यानी a person who remorses at his guilt अर्थात वो व्यक्ति जो अपने अपराध पर प्रायश्चित करता है। फॉलिबल का अर्थ है भूल करने वाला, यानी a man who commits mistakes in a subject अर्थात वो व्यक्ति जो किसी विषय में गलतियाँ करता है। एग्जॉस्टिव का अर्थ है थकाने वाला दैट विच कॉजेज टायर्ड अर्थात वो जो थका देने वाला है। इरेडिकेट का अर्थ है जड़ से उखाड़ना, यानी to uproot completely to something अर्थात किसी वस्तु को जड़ से पूरी तरह उखाड़ देना। सेट ट्वेंटी एपिक्योर का अर्थ है खाने पीने का शौकीन, यानी a person who is fond of eating and drinking अर्थात वो व्यक्ति जो खाने पीने का बहुत शौकीन हो। इवेसिव का अर्थ है टाल मटोल करने वाला, यानी a person who shuffles the main issues अर्थात वो व्यक्ति जो मुख्य मुद्दों को इधर उधर करता है। इंटेलिजिबल का अर्थ है बोधगम्य, यानी that which can be easily understood अर्थात जिसे आसानी से समझा जा सकता है। हाइपरबोल का अर्थ है अतिशयोक्ति, यानी a statement which is spoken exaggeratedly अर्थात एक ऐसा वक्तव्य जो बढ़ा चढ़ाकर कहा गया हो।
ऑनोरेरियम का अर्थ है व्यवसाय का शुल्क, यानी a payment of an occupation, अर्थात किसी व्यवसाय का दिया गया शुल्क। इम्प्रेग्नेबल का अर्थ है दुर्जय, यानी that which can not be broken easily, अर्थात जिसे आसानी से तोड़ा नहीं जा सकता। मंडेन का अर्थ है सांसारिक, यानी that which belongs to the temporal world, अर्थात वो व्यक्ति जो सांसारिक दुनिया से संबंधित हो। मैकाब्रे का अर्थ है भयानक या डरावना, यानी that which is very terrible, अर्थात वो जो बहुत भयानक या डरावना हो। मेलोड्रामा का अर्थ है राग द्वेष से युक्त सुखांत नाटक, यानी a kind of drama which is full of crude appeal to feelings and emotions, अर्थात राग द्वेष की भावनाओं से युक्त सुखांत नाटक। म्यूटेशन का अर्थ है उत्परिवर्तन, यानी a basic change in the structure of a living things, अर्थात जीवित चीजों के मूल में परिवर्तन करना। प्रोटोटाइप का अर्थ है मूल प्रति, यानी द ओरिजिनल कॉपी और मॉडल, अर्थात मूल प्रति या नमूना। रूमिनेट का अर्थ है किसी विषय पर अधिक विचार करना, यानी to medicate on a subject, अर्थात किसी विषय पर गहन विचार करना। रिनाउंस का अर्थ है त्यागना या छोड़ना, यानी टू गिव अप समथिंग और समबडी, अर्थात किसी व्यक्ति या वस्तु को त्याग देना। स्टोइक का अर्थ है सुख दुख से परे, यानी a man who is beyond happiness and sorrow, अर्थात वो व्यक्ति जो प्रसन्नता और कष्ट से परे हो।
इल्यूजन का अर्थ है भ्रम या निराधार विचार, यानी वेयर अपीयरेंस और स्टेटमेंट आर डिसेप्टिव अर्थात जहाँ पर दर्शन या वक्तव्य भ्रामक हो। गॉबल का अर्थ है निगल जाना, यानी टू ईट कंप्लीटली अर्थात पूर्ण रूप से खा जाना। सॉलिसिटर का अर्थ है कानूनी सलाहकार अ लीगल एडवाइजर अर्थात एक वैध या कानूनी सलाहकार। कानूनी सलाह सेट ट्वेंटी वन रेप्टाइल्स का अर्थ है सरीसृप, यानी the animal that creep और क्रॉल अर्थात वो जानवर जो ज़मीन पर रेंग कर चलता है। फेमिन का अर्थ है अकाल या सूखा, यानी the lack of food और वाटर इन अ रीजन अर्थात किसी क्षेत्र में भोजन या पानी की कमी। सैनिटोरियम का अर्थ है आरोग्य निवास, यानी a place for the treatment of patients अर्थात वो स्थान जहाँ रोगियों को उपचार के लिए रखा जाता है। ओफियोफोबिया का अर्थ है सांप से डर, यानी a person who fears of snake अर्थात वो व्यक्ति जो सांप से डरता है। फैनेटिक का अर्थ है कट्टर, यानी a person who is very enthusiastic for religion अर्थात वो व्यक्ति जो धर्म के प्रति बहुत उत्सुक हो। टेंट्रम का अर्थ है एकाएक आवेश में आना, यानी one who becomes angry suddenly अर्थात वो जो अचानक क्रोधित हो जाता है, विशेषतः बच्चों के लिए। डीसीक्रेट का अर्थ है अपवित्र करना, यानी to use something in unworthy and wicked way अर्थात किसी चीज़ को अयोग्य व गलत तरीके से प्रयोग में लाना। एस्ट्रोनॉट का अर्थ है अंतरिक्ष यात्री, यानी a person who travels in space अर्थात वो व्यक्ति जो अंतरिक्ष की यात्रा करता हो।
एरोटम का अर्थ है अशुद्धि, यानी to find error in printing और राइटिंग, अर्थात मुद्रण और लेखन में अशुद्ध खोजना। बुकवॉर्म का अर्थ है किताबी कीड़ा। A person who always reads books, अर्थात वो व्यक्ति जो हमेशा किताब पढ़ता है। पेजेंट का अर्थ है झांकी या शोभा यात्रा, यानी टू इलेबोरेट पब्लिक सेरेमनी, अर्थात आम समारोह का विस्तार करना। केज्म का अर्थ है गहरी खाई, यानी a very deep cracked ground, अर्थात बहुत गहरी दरार युक्त भूमितल। एक्रोनिम का अर्थ है संक्षिप्त शब्द। A word which is made by letters of a name, अर्थात वो शब्द जो किसी नाम के ही अक्षर से बनता है। कोलैबोरेट का अर्थ है साथ काम करना, यानी a person who participates in art और लिटरेचर, अर्थात वो व्यक्ति जो कला और साहित्य में साथ मिलकर काम करता हो। रिसीट का अर्थ है रसीद, यानी a written acknowledgement slip received by a person, अर्थात किसी व्यक्ति द्वारा लिखित स्वीकृति रसीद प्राप्त करना। एनाग्राम का अर्थ है वर्ण विपर्यय, यानी a word which is made by the changing order of letters in another words, अर्थात वो शब्द जो शब्द के क्रम परिवर्तन में शब्द निर्माण करता है। कमेंटेटर का अर्थ है समालोचक, यानी a direct broadcasting of eye witness. Pilgrim का अर्थ है तीर्थयात्री, यानी a person who travels to a holy place, अर्थात वो व्यक्ति जो पवित्र स्थलों की यात्रा करता हो।
सेट 22 कंसीट का अर्थ है अहंकार या घमंड, यानी the excess of pride in one's ability अर्थात किसी की योग्यता में घमंड का बढ़ जाना। डिकेड का अर्थ है टेन इयर्स अर्थात दस वर्षों का समय। शैपरोन का अर्थ है संरक्षिका, यानी a young woman who has been given charge of a girl अर्थात वो औरत जिसे एक लड़की की ज़िम्मेदारी सौंपी गई हो। कैडेवरस का अर्थ है मुर्दानी सूरत वाला that which is like dead body अर्थात वो जो मृत शरीर जैसा हो। पॉलीगॉट का अर्थ है भाषाविद, यानी a person who speaks many languages अर्थात वो व्यक्ति जो कई भाषाओं को बोलता हो। कॉन्स्पिरेटर का अर्थ है षड्यंत्रकारी, यानी a person who makes secret plans against someone अर्थात वो व्यक्ति जो दूसरों के खिलाफ गुप्त योजना बनाता हो। प्लेकार्ड का अर्थ है छुपी हुई सूचना, यानी रिटन और printed notice which is posted on public places अर्थात लिखित या छपी हुई सूचना जो आम स्थान पर छपा दी गई हो। रेपार्टी का अर्थ है निपुण और व्यंग्यपूर्ण चतुर वार्ता, यानी a witty and clever critical discourse अर्थात निपुण और तीक्ष्ण चतुरतापूर्ण वार्तालाप। इक्वेटर का अर्थ है विषुवत रेखा, यानी the imaginary line around the earth अर्थात धरती के चारों ओर काल्पनिक रेखा। कॉरिडोर का अर्थ है गलियारा, यानी a door which opens into a room through narrow way अर्थात एक दरवाज़ा जो एक कमरे में संकरे रास्ते के द्वारा खुलता है। सेलिबेसी का अर्थ है ब्रह्मचर्य, यानी an unmarried person for a long time अर्थात लंबे समय तक विवाह ना करने वाला व्यक्ति।
पेस्टिफोरस का अर्थ है का हानिकारक, यानी that which is morally dangerous, अर्थात वो जो नैतिक रूप से खतरनाक हो। ऑबिचुरी का अर्थ है मृत्यु सूचना, यानी a notice about the death of a man, अर्थात मृतक आदमी के बारे में सूचना। स्केप ग्रेस का अर्थ है मूर्ख व्यक्ति, यानी a person who always involves into trouble, अर्थात वो व्यक्ति जो हमेशा परेशानियों में पड़ा रहता है। बैरन का अर्थ है बंजर, यानी द अनफर्टाइल लैंड, अर्थात अनुपजाऊ भूमि। पोस्टमार्टम का अर्थ है शव परीक्षण, यानी the medical examination of the dead body, अर्थात मृत शरीर का मेडिकल परीक्षण करना। स्वॉर्म का अर्थ है चींटियों का झुंड, यानी अ ग्रुप ऑफ एंट्स, अर्थात चींटियों का समूह। सेट 23 बायगॉट का अर्थ है कट्टरपंथी, यानी a person who blindly supports to religion, यानी वो व्यक्ति जो आँख बंद करके धर्म पर विश्वास करता है। बेवरेज का अर्थ है पेय पदार्थ, यानी a kind of material which can be drink except water, अर्थात पानी के अलावा पिया जाने वाला पदार्थ। कैटलॉग का अर्थ है पुस्तकों की सूची, यानी अ लिस्ट ऑफ बुक्स, अर्थात किताबों की सूची। एबोरिजिनल का अर्थ है आदिवासी, यानी a person who belongs to a region of former area, अर्थात वो व्यक्ति जो किसी पूर्व क्षेत्र से जुड़ा हो। मेमोरेंडम अर्थात स्मरण पत्र या ज्ञापन, यानी a written statement that is full of information, अर्थात एक लिखित वक्तव्य जो सूचनाओं से भरा है।
हर्स का अर्थ है शववाहन, यानी a motor van which is used to carry a dead body, अर्थात वो मोटर गाड़ी जो मृतक शरीर को ले जाती है। विडो का अर्थ है विधवा, यानी a woman whose husband is dead, अर्थात वो महिला जिसका पति मर गया हो। फर्टाइल अर्थात उपजाऊ जमीन, a land that grows abundantly, अर्थात ऐसी भूमि जो पर्याप्त मात्रा में अन्न उत्पादित करती है। मिशनरी का अर्थ है धर्म प्रचारक, यानी a person who travels from one place to another place to propagate creed, अर्थात एक व्यक्ति जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर धर्म का प्रचार प्रसार करता है। लिंग्विस्ट का अर्थ है अनेक भाषाओं का ज्ञाता, यानी a person who makes a scientific study of a language, अर्थात वो व्यक्ति जो भाषा का वैज्ञानिक तरीके से अध्ययन करता है। फैट्रिसाइड का अर्थ है भ्रातृहत्या, यानी किलिंग ऑफ वंस ब्रदर, अर्थात अपने भाई की हत्या। स्टेशनरी अर्थात लेखन सामग्री, यानी the material aids which is used in writing, अर्थात वो सहायक सामग्री जो लेखन कार्य में प्रयुक्त होती है। सिनेरियो का अर्थ है नाटकीय रूपरेखा, यानी an outline of a play, अर्थात किसी नाटक का खाका। कंटोनमेंट का अर्थ है छावनी, यानी a place where military live, अर्थात वो स्थान जहां पर सेना के जवान रहते हैं। बोवाइन का अर्थ है गाय जैसा, that which is like cow, अर्थात वो जो गाय की तरह का हो।
फींड का अर्थ है नृशंस या क्रूर, अर्थात a man who is very cruel by heart, वो व्यक्ति जो हृदय से बहुत निर्दय हो। एमिसरी अर्थात जासूस, यानी a man who goes for a secret mission, वो व्यक्ति जो किसी रहस्यमय अभियान पर जाता है। मैनिफेस्टो अर्थात घोषणा पत्र, यानी a candidate who plans and promises to declare before public in election, अर्थात वो व्यक्ति या उम्मीदवार जो चुनाव के समय जनता के सामने योजना बनाता है और वादा करता है। से 24 क्लोरोफिल का अर्थ है पर्णहरित, यानी the part of plants which have green colour, अर्थात पौधे का वह भाग जो हरे रंग का होता है। वाइनयार्ड का अर्थ है अंगूर का बगीचा, अर्थात a place where grapes are planted, वो स्थान जहां पर अंगूर का पौधारोपण किया जाता है। बाइलिंगुअल अर्थात द्विभाषी, यानी a person who can speak two languages, वो व्यक्ति जो दो भाषाओं को बोल सकता है। प्रोलिटेरिएट का अर्थ है मजदूर वर्ग, यानी अ क्लास ऑफ लेबर्स, अर्थात मजदूरों का एक वर्ग या जाति। सोमनेम्बुलिस्ट अर्थात निद्राचल व्यक्ति, यानी a person who walks in sleep, अर्थात वो व्यक्ति जो नींद में चलता हो। फिलोजिनिस्ट का अर्थ है स्त्री प्रेमी, यानी a person who is lover of women, वो व्यक्ति जो स्त्रियों के प्रति आसक्त हो। पाइसिन का अर्थ है मछली जैसा, that which is like a fish, अर्थात वो जो मछली की तरह हो। अपोस्टेट का अर्थ है अपना धर्म त्यागना, यानी अ पर्सन अर्थात वो व्यक्ति जो अपने धार्मिक विश्वास का त्याग करता है।
लगेज का अर्थ है सामान, यानी the luggage of a traveller अर्थात यात्रियों का सामान। एफिडेविट का अर्थ है शपथ पत्र, यानी अ लीगल रिटन स्टेटमेंट अर्थात कानूनी रूप से लिखा गया वक्तव्य। एग्जीक्यूटर का अर्थ है कार्यपालक, यानी a person who has given authority to complete a legal deeds अर्थात वो व्यक्ति जिसे वैधानिक कार्य की ज़िम्मेदारी सौंपी गई हो। एक्स्ट्रावेगेंट का अर्थ है खर्चीला, यानी a person who spends money too much अर्थात वो व्यक्ति जो अधिक धन खर्च करता हो। कॉर्प्स का अर्थ है का शव, यानी the dead body of a human being अर्थात मानव का मृत शरीर। ऑटोबायोग्राफी यानी आत्मकथा, अर्थात the life history of a person written by himself अर्थात किसी व्यक्ति के द्वारा लिखी गई अपनी कहानी। बायोग्राफी का अर्थ है जीवनी। The life history of a person written by others अर्थात किसी व्यक्ति के जीवन की कहानी किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा लिखी गई हो। केजोल का अर्थ है फुसलाना, यानी to lure someone by flattery अर्थात चापलूसी द्वारा किसी को आकर्षित करना। टॉक्सिकोलॉजी का अर्थ है विष विज्ञान द साइंस ऑफ़ पॉइजन्स अर्थात जहर या विष का विज्ञान। सेप्टेजनेरियन का अर्थ है सत्तर साल का व्यक्ति, यानी a person who is seventy years old अर्थात वो व्यक्ति जो सत्तर वर्ष का हो। से ट्वेंटी फाइव नॉन जेनेरियन का अर्थ है नब्बे साल का मनुष्य, यानी a person who is ninety years old वो व्यक्ति जो नब्बे वर्ष का हो।
ऑक्टोजनेरियन का अर्थ है 80 साल का व्यक्ति, यानी a person who is 80 years old, अर्थात वो व्यक्ति जो 80 वर्ष का हो। सेंटेनेरियन का अर्थ है 100 साल का व्यक्ति, यानी a person who is 100 years old, अर्थात वो व्यक्ति जो 100 वर्ष का हो। एयरोड्रोम अर्थात हवाई अड्डा, यानी a land where aeroplanes lands and departures, अर्थात वो भूमि जहाँ पर हवाई जहाज़ उतरता है और उड़ता है। पैट्रियट का अर्थ है देशभक्त, यानी a person who is devoted for his country, अर्थात वो व्यक्ति जो अपने देश के लिए समर्पित हो। डेंटिस्ट अर्थात दंत चिकित्सक, यानी a person who examines teeth, अर्थात वो व्यक्ति जो दांत की जाँच करता है। कार्डियोलॉजिस्ट अर्थात हृदय रोग विशेषज्ञ, यानी a person who is specialist of heart disease, अर्थात वो व्यक्ति जो हृदय रोग का विशेष ज्ञाता हो। वेटरन का अर्थ है अनुभवी व्यक्ति, यानी a person who has long experience in anything, अर्थात वो व्यक्ति जिसे किन्हीं कार्यों में बहुत लंबा अनुभव हो। एडोलेसेंट का अर्थ है किशोर, यानी a person who is 15 years old, अर्थात वो जो 15 वर्ष का हो। निम्फ अर्थात सुंदर युवती, यानी अ ब्यूटीफुल यंग गर्ल, अर्थात एक सुंदर नवयुवती। न्यूक्लियस का अर्थ है नाभिक, यानी a place where is the centre of atoms, अर्थात किसी परमाणु का केंद्रीय भाग या स्थान जिसमें प्रोटॉन या न्यूट्रॉन परस्पर बंधे हों। ऑफस्प्रिंग का अर्थ है संतान, यानी द यंग ऑफ एनिमल और बीस्ट्स, अर्थात जानवरों के छोटे-छोटे बच्चे। अल्फाबेट अर्थात वर्णमाला, the letters used in writing a language, अर्थात वो अक्षर जो भाषा लेखन में प्रयुक्त होते हैं।
ओमनीप्रेजेंट का अर्थ है सर्वव्यापी, यानी a person who is present everywhere अर्थात वो व्यक्ति जो हर जगह व्याप्त हो। ओमनिसेंट अर्थात सर्वज्ञाता या सर्वज्ञ, यानी a person who knows everything अर्थात वो व्यक्ति जो सब कुछ जानता हो। ओमनीपोटेंट अर्थात सर्वशक्तिमान, यानी a person who is all powerful अर्थात वो व्यक्ति जो सबसे शक्तिशाली है। एनेस्थेटिक अर्थात बेहोश करने की दवा, यानी a kind of medicine which makes senseless अर्थात वो दवा जो बेहोश कर देने वाली हो। मेयर अर्थात घोड़ी या गधी, यानी a female animal of horse और डोंकी अर्थात घोड़े या गधे की स्त्रीलिंग पशु। मिंट का अर्थ है टकसाल, यानी a place where coins are made. Memento अर्थात यादगार या निशानी, यानी a gift which is given as a reminder अर्थात ऐसा उपहार जो यादगार के रूप में दिया जाता है। सेट 26 मॉडरेटर अर्थात परीक्षा नियंता, यानी a controller of examination of a university अर्थात विश्वविद्यालय की परीक्षा का नियंत्रक व्यक्ति। नोमैड का अर्थ है बंजारा, यानी a person who is member of wandering tribes अर्थात वो व्यक्ति जो घुमक्कड़ जनजातियों का सदस्य हो। ऑप्टिशियन अर्थात नेत्र जांच कर चश्मा बनाने वाला, यानी a person who sells glasses by examining the eyesight अर्थात वो व्यक्ति जो आँख की जाँच करके चश्मा बेचता हो। कारकेस का अर्थ है जानवरों का मृत शरीर, यानी a dead body of animals.
अर्थात जानवरों का मृत शरीर। हर्ड का अर्थ है पशुओं का झुंड, अ ग्रुप ऑफ़ एनिमल्स यानी जानवरों का समूह। हारपून का अर्थ है मछली पकड़ने का भाला, अ फिशिंग रॉड अर्थात मछली पकड़ने वाली लोहे की छड़। ऑक्टेगन अर्थात अष्टभुज यानी a plane figure of eight sides अर्थात एक समतल बंद आकृति जिसके आठ किनारे होते हैं। मैन्यूस्क्रिप्ट अर्थात पांडुलिपि यानी अ बुक, डॉक्यूमेंट्स और लेटर रिटन बाय हैंड अर्थात हाथ द्वारा लिखी गई किताब, लेख या पत्र। पैरोनिम का अर्थ है ध्वनि एक परंतु अर्थ भिन्न यानी a word that has same sound but different in meaning अर्थात वो शब्द जिसकी ध्वनि एक समान हो लेकिन अर्थ भिन्न हो। मोटेल अर्थात कार सहित व्यक्तियों के ठहरने का स्थान यानी a hotel where car parking and man stay systems are available अर्थात वो स्थान जहाँ पर कार पार्किंग करने और व्यक्ति के ठहरने की व्यवस्था उपलब्ध हो। लेफ्टिनेंट अर्थात नौसेना अधिकारी यानी an army officer who has below the captain in rank यानी आर्मी का एक अधिकारी जो श्रेणी में कप्तान से नीचे के पद पे रहता है। इनकॉम्प्रिहेंसिबल अर्थात अबोध यानी that can not be understood अर्थात जिसको समझा ना जा सके। न्यूरोलॉजिस्ट अर्थात तंत्रिका विशेषज्ञ यानी a person who is specialist of nerve system अर्थात वो व्यक्ति जो तंत्रिका तंत्र का विशेषज्ञ या ज्ञाता हो। ऑब्स्टेट्रिशियन अर्थात प्रसूति विशेषज्ञ यानी a person who is specialist of pregnancy and child birth अर्थात वो व्यक्ति जो गर्भावस्था तथा बच्चे के जन्म का विशेषज्ञ हो। होरोस्कोप अर्थात जन्म कुंडली या जन्म पत्री यानी a diagram of present, past and future of a person.
अर्थात एक व्यक्ति के वर्तमान, भूत तथा भविष्य का आंकड़ा। हॉस्टेस का अर्थ है महिला मेजबान, यानी a female candidate who is fond of to welcome guests, अर्थात वो महिला अभ्यर्थी जो अतिथियों के स्वागत सत्कार की शौकीन हो। सेट 27 मॉन्यूमेंट अर्थात स्मारक, यानी a building which is made or constructed in the remembrance of someone, अर्थात एक ऐसी इमारत जो किसी की याद में बनवाई गई हो। प्रीडिसेसर का अर्थ है पूर्वाधिकारी, यानी a person who has been taken this past formally, अर्थात वो व्यक्ति जो पहले ही इस पद पर रह चुका हो। प्रोटोकॉल का अर्थ है मूल रूप से लिखित, यानी a written agreement letter between two states, अर्थात दो राज्यों के बीच में लिखित सहमति पत्र। हेप्टागन अर्थात सप्तभुज, यानी a plane figure which has seven sides, अर्थात एक समतल बंद आकृति जिसमें सात किनारे होते हैं। एनिवर्सरी का अर्थ है जयंती, यानी an event which is celebrated after hundred years, अर्थात वो घटना जो प्रत्येक सौ साल बाद मनाई जाती है। बाइएनियल का अर्थ है द्विवार्षिक, यानी the incident which happens after every two years, अर्थात वो घटना जो प्रत्येक दो साल बाद घटित होती है। क्वाड्रेनियल का अर्थ है चार साल में एक बार होने वाली घटना, यानी an event which happens after four years, अर्थात वो घटना जो प्रत्येक चार साल बाद घटित होती है। क्विंक्वेनियल अर्थात पाँच साल में एक बार घटित होने वाली घटना।
यानी an event which happens after five years अर्थात वो घटना जो प्रत्येक पाँच साल के बाद घटित होती है। डिकेनियल का अर्थ है दस साल में एक बार घटित होने वाली घटना, यानी an event which happens once after ten years अर्थात वो घटना जो प्रत्येक दस वर्ष के बाद एक बार घटित होती है। एथीस्ट का अर्थ है नास्तिक, यानी a person who does not believe in the existence of God अर्थात वो व्यक्ति जो ईश्वर के अस्तित्व में विश्वास नहीं रखता। थीस्ट अर्थात आस्तिक, यानी a person who believes in the existence of God अर्थात वो व्यक्ति जो ईश्वर के अस्तित्व में विश्वास रखता है। एग्रेसर का अर्थ है आक्रमणकर्ता, यानी a person who first attacks on enemy वो व्यक्ति जो शत्रु पर सर्वप्रथम आक्रमण करता है। हार्ट का अर्थ है हिरन, यानी a young male of deer अर्थात हिरन का छोटा बच्चा। फैलेसी का अर्थ है भ्रांति, यानी a false belief in something मतलब किसी चीज़ में झूठा विश्वास करना। माइक्रोब का अर्थ है रोगाणु, यानी a small living organism which originate disease अर्थात छोटे जीव जो रोगों को उत्पन्न करते हैं। नियोगेमिस्ट अर्थात नवविवाहित व्यक्ति, यानी a person who has recently married अर्थात वो व्यक्ति जिसने हाल ही में शादी की हो। बिब्लियोफोबिया अर्थात पुस्तक से डर, यानी a person who fears of books अर्थात वो व्यक्ति जो किताबों से डरता हो। एगोरफोबिया का अर्थ है खुलेपन से डरना, यानी फियर ऑफ़ ओपन प्लेस अर्थात खुले स्थान से भय। लिकर का अर्थ है मदिरा, यानी एन अल्कोहलिक ड्रिंक अर्थात मदमस्त करने वाली शराब।
मौजोलियम का अर्थ है विशाल मकबरा, यानी अ ट्रेमेंडस टॉम्ब, अर्थात एक विशाल मकबरा। माइक्रोस्कोप अर्थात सूक्ष्मदर्शी, यानी an instrument through which two little insects can be seen, अर्थात एक ऐसा उपकरण जिसके द्वारा छोटे से छोटे कीड़ों को देख सकते हैं। कोक्वेट अर्थात चुलबुली औरत, यानी a lady who is very flirt, अर्थात वो औरत जो बहुत चंचल और इश्कबाज हो। बैचलर अर्थात कुंवारा, यानी a man who remains unmarried, अर्थात वो व्यक्ति जो बिना शादी के रहता है। स्पिंस्टर अर्थात कुंवारी, यानी a woman who is unmarried, वो औरत जो बिना शादी के रहती हो।